मेरे प्यारे देशवासियों, भारत में फेस्टिवल टूरिज्म बढ़ाने में देश के बाहर रहने वाले भारतीयों की भूमिका भी बहुत अहम है। मेरे प्यारे देशवासियो, पिछली man ki bat में हमने तय किया था कि इस दीपावली पर कुछ अलग करेंगे। मैंने कहा था, आइए हम सभी इस दीपावली पर भारत की नारी शक्ति और उनकी उपलब्धियों को सेलिब्रेट करें, यानी भारत की लक्ष्मी का सम्मान। और देखते ही देखते इसके तुरंत बाद सोशल मीडिया पर अनगिनत इंस्पिरेशनल स्टोरीज का अंबार लग गया। वारंगल के कोडीपाका रमेश ने नमो ऐप पर लिखा कि मेरी माँ मेरी शक्ति है। 1990 में, 1990 में जब मेरे पिताजी का निधन हो गया था तो मेरी माँ ने ही पांचों बेटों की जिम्मेदारी उठाई। आज हम पांचों भाई अच्छे प्रोफेशन में हैं। मेरी माँ ही मेरे लिए भगवान है, मेरे लिए सब कुछ है और वो सच अर्थ में भारत की लक्ष्मी है। रमेश जी, आपकी माताजी को मेरे प्रणाम। ट्विटर पर एक्टिव रहने वाली गीतिका स्वामी का कहना है कि उनके लिए मेजर खुशबू कंवर भारत की लक्ष्मी है, जो बस कंडक्टर की बेटी हैं और उन्होंने असम राइफल्स की ऑल वुमेन टुकड़ी का नेतृत्व किया था। कविता तिवारी जी के लिए तो भारत की लक्ष्मी उनकी बेटी है जो उनकी ताकत भी है। उन्हें गर्व है कि उनकी बेटी बेहतरीन पेंटिंग करती है। उसने क्लैट की परीक्षा में बहुत अच्छी रैंक भी हासिल की है। वहीं मेघा जैन जी ने लिखा है कि 92 ईयर की, 92 साल की एक बुजुर्ग महिला वर्षों से ग्वालियर रेलवे स्टेशन पर यात्रियों को मुफ्त में पानी पिलाती है। मेघा जी इस भारत की लक्ष्मी की विनम्रता और करुणा से काफी प्रेरित हुई हैं। ऐसी अनेक कहानियां लोगों ने शेयर की हैं। आप जरूर पढ़िए, प्रेरणा लीजिए और खुद भी ऐसा ही कुछ अपने आसपास से शेयर कीजिए। और मेरा भारत की इन सभी लक्ष्मियों को आदरपूर्वक नमन है। मेरे प्यारे देशवासियो, 17वीं शताब्दी की एक सुप्रसिद्ध कवयित्री सांची होन्नम्मा, उन्होंने 17वीं शताब्दी में कन्नड़ भाषा में एक कविता लिखी थी। वो भाव, वो शब्द, भारत की लक्ष्मी, ये जो हम बात कर रहे हैं ना, ऐसा लगता है जैसे उसका फाउंडेशन 17वीं शताब्दी में ही रच दिया गया था। कितने बढ़िया शब्द, कितने बढ़िया भाव और कितने उत्तम विचार कन्नड़ भाषा की इस कविता में है। पेण्णिंद पेर्मेगोंडनु हिमवंतनु, भृगु पेर्चिदनु पेंडिंद जनक रायनु जस बड़े अर्थात हिमवंत यानी पर्वत राजा ने अपनी बेटी पार्वती के कारण, ऋषि भृगु ने अपनी बेटी लक्ष्मी के कारण और राजा जनक ने अपनी बेटी सीता के कारण प्रसिद्धि पाई है। हमारी बेटियाँ हमारा गौरव है और इन बेटियों के महात्म्य से ही हमारे समाज की एक मजबूत पहचान है और उसका उज्जवल भविष्य है। मेरे प्यारे देशवासियो, 12 नवंबर 2019 यह वो दिन है जिस दिन दुनिया भर में श्री गुरु नानक देव जी का 550वां प्रकाशोत्सव मनाया जाएगा। गुरु नानक देव जी का प्रभाव भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में है। दुनिया के कई देशों में हमारे सिख भाईबहन बसे हुए हैं जो गुरु नानक देव जी के आदर्शों के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित है। मैं वैंकूवर और तेहरान में गुरुद्वारों की अपनी यात्राओं को कभी नहीं भूल सकता। श्री गुरु नानक देव जी के बारे में ऐसा बहुत कुछ है जिसे मैं आपके साथ साझा कर सकता हूँ, लेकिन इसके लिए man ki bat के कई एपिसोड लग जाएँगे। उन्होंने सेवा को हमेशा सर्वोपरि रखा। गुरु नानक देव जी मानते थे कि निस्वार्थ भाव से किए गए सेवा कार्य की कोई कीमत नहीं हो सकती। वे छुआछूत जैसे सामाजिक बुराई के खिलाफ मजबूती के साथ खड़े रहे। श्री गुरु नानक देव जी ने अपना संदेश दुनिया में दूरदूर तक पहुँचाया। वे अपने समय में सबसे अधिक यात्रा करने वालों में से थे। कई स्थानों पर गए और जहाँ भी गए वहाँ अपनी सरलता, विनम्रता, सादगी, उन्होंने सबका दिल जीत लिया। गुरु नानक देव जी ने कई महत्वपूर्ण धार्मिक यात्राएँ की जिन्हें उदासी कहा जाता है। सद्भावना और समानता का संदेश लेकर वे उत्तर हो या दक्षिण, पूरब हो या पश्चिम, हर दिशा में गए। हर जगह लोगों से, संतों और ऋषियों से मिले। माना जाता है कि असम के सुविख्यात संत शंकरदेव भी उनसे प्रेरित हुए थे। उन्होंने हरिद्वार की पवित्र भूमि की यात्रा की। काशी में एक पवित्र स्थल गुरुबाग गुरुद्वारा है। ऐसा कहा जाता है कि श्री गुरु नानक देव जी वहाँ रुके थे। वे बौद्ध धर्म से जुड़ी राजगीर और गया जैसे धार्मिक स्थानों पर भी गए थे। दक्षिण में गुरु नानक देव जी श्रीलंका तक की यात्रा की। कर्नाटका में बीदर की यात्रा के दौरान गुरु नानक देव जी ने ही वहाँ पानी की समस्या का समाधान किया था। बीदर में गुरु नानक जीरा साहब नाम का एक प्रसिद्ध स्थल है।
जो गुरु नानक देव जी की हमें याद भी दिलाता है, उन्हीं को ये समर्पित है। एक उदासी के दौरान गुरु नानक जी ने उत्तर में कश्मीर और उसके आसपास के इलाके की भी यात्रा की। इससे सिख अनुयायियों और कश्मीर के बीच काफी मजबूत संबंध स्थापित हुआ। गुरु नानक देव जी तिब्बत भी गए, जहाँ के लोगों ने उन्हें गुरु माना। वे उज्बेकिस्तान में भी पूजनीय है, जहाँ उन्होंने यात्रा की थी। अपनी एक उदासी के दौरान उन्होंने बड़े पैमाने पर इस्लामिक देशों की भी यात्रा की थी, जिसमें सऊदी अरब, इराक और अफगानिस्तान भी शामिल है। वे लाखों लोगों के दिलों में बसे, जिन्होंने पूरी श्रद्धा के साथ उनके उपदेशों का अनुसरण किया और आज भी कर रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले ही करीब 85 देशों के 85 कंट्रीज के राजदूत दिल्ली से अमृतसर गए थे। वहाँ उन्होंने अमृतसर के स्वर्ण मंदिर के दर्शन किए और ये सब गुरु नानक देव जी के 550वें प्रकाश पर्व के निमित्त हुआ था। वहाँ इन सारे राजदूतों ने गोल्डन टेम्पल के दर्शन तो किए ही, उन्हें सिख परंपरा, संस्कृति के बारे में भी जानने का अवसर मिला। इसके बाद कई राजदूतों ने सोशल मीडिया पर वहाँ की तस्वीरें साझा की, बड़े गौरवपूर्वक अच्छे अनुभवों को भी लिखा। मेरी कामना है कि गुरु नानक देव जी के 550वां प्रकाश पर्व हमें उनके विचारों और आदर्शों को अपने जीवन में उतारने की और अधिक प्रेरणा दे। एक बार फिर मैं शीश झुकाकर गुरु नानक देव जी को नमन करता हूँ। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मुझे विश्वास है कि 31 अक्टूबर की तारीख आप सबको अवश्य याद होगी। यह दिन भारत के लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जन्म जयंती का है, जो देश को एकता के सूत्र में पिरोने वाले महानायक थे। सरदार पटेल में जहाँ लोगों को एकजुट करने की अद्भुत क्षमता थी, वहीं वे उन लोगों के साथ भी तालमेल बिठा लेते थे जिनके साथ वैचारिक मतभेद होते थे। सरदार पटेल बारीक से बारीक चीजों को भी बहुत गहराई से देखते थे, परखते थे। सही मायने में वे मैन ऑफ डिटेल थे। इसके साथ ही वे संगठन कौशल में भी निपुण थे। योजनाओं को तैयार करने और रणनीति बनाने में उन्हें महारत हासिल थी। सरदार साहब की कार्यशैली के विषय में जब पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो पता चलता है कि उनकी प्लानिंग कितनी जबरदस्त होती थी। 1921 में, 1921 में अहमदाबाद में कांग्रेस के अधिवेशन में शामिल होने के लिए देश भर से हजारों की संख्या में डेलीगेट्स पहुँचने वाले थे। अधिवेशन की सारी व्यवस्था की जिम्मेदारी सरदार पटेल पर थी। इस अवसर का उपयोग उन्होंने शहर में पानी सप्लाई के नेटवर्क को भी सुधारने के लिए किया। यह सुनिश्चित किया कि किसी को भी पानी की दिक्कत ना हो।
यही नहीं, उन्हें इस बात की भी फिक्र थी कि अधिवेशन स्थल से किसी डेलीगेट का सामान या उसके जूते चोरी न हो जाएं। और इसे ध्यान में रखते हुए सरदार पटेल ने जो किया वह जानकर आपको बहुत आश्चर्य होगा। उन्होंने किसानों से संपर्क किया और उनसे खादी के बैग बनाने का आग्रह किया। किसानों ने बैग बनाए और प्रतिनिधियों को बेचे। इन बैग्स में जूते डाल अपने साथ रखने से डेलीगेट्स के मन से जूते चोरी होने की टेंशन खत्म हो गई। वहीं दूसरी तरफ खादी की बिक्री में भी काफी वृद्धि हुई। संविधान सभा में उल्लेखनीय भूमिका निभाने के लिए हमारा देश सरदार पटेल का सदैव कृतज्ञ रहेगा। उन्होंने मौलिक अधिकारों को सुनिश्चित करने का महत्वपूर्ण कार्य किया, जिससे जाति और संप्रदाय के आधार पर होने वाले किसी भी भेदभाव की गुंजाइश न बचे। साथियो, हम सब जानते हैं कि भारत के प्रथम गृह मंत्री के रूप में सरदार वल्लभभाई पटेल ने रियासतों को एक करने का एक बहुत बड़ा भगीरथ और ऐतिहासिक काम किया। सरदार वल्लभभाई की यही विशेषता थी जिनकी नजर हर घटना पर टिकी थी। एक तरफ उनकी नजर हैदराबाद, जूनागढ़ और अन्य राज्यों पर केंद्रित थी, वहीं दूसरी तरफ उनका ध्यान दूर सुदूर दक्षिण में लक्षद्वीप पर भी था। दरअसल जब हम सरदार पटेल के प्रयासों की बात करते हैं तो देश के एकीकरण में कुछ खास प्रांतों में ही उनकी भूमिका की चर्चा होती है। लक्षद्वीप जैसी छोटी जगह के लिए भी उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इस बात को लोग शायद ही याद करते हैं। आप भलीभांति जानते हैं कि लक्षद्वीप कुछ द्वीपों का समूह है। यह भारत के सबसे खूबसूरत क्षेत्रों में से एक है। 1947 में भारत विभाजन के तुरंत बाद हमारे पड़ोसी की नजर लक्षद्वीप पर थी और उसने अपने झंडे के साथ जहाज भेजा था। सरदार पटेल को जैसे ही इस बात की जानकारी मिली, उन्होंने बगैर समय गंवाए, जरा भी देर किए बिना तुरंत कठोर कार्रवाई शुरू कर दी। उन्होंने मुदलियार ब्रदर्स, आरकोट रामासामी मुदलियार और आरकोट लक्ष्मण स्वामी मुदलियार से कहा कि वो त्रावणकोर के लोगों के साथ लेकर तुरंत कूच करें और वहां तिरंगा फहराएं। लक्षद्वीप में तिरंगा पहला फहरना चाहिए। उनके आदेश के फौरन बाद वहां तिरंगा फहराया गया और लक्षद्वीप पर कब्जा करने के पड़ोसी के हर मंसूबे देखते ही देखते ध्वस्त कर दिए। इस घटना के बाद सरदार पटेल ने मुदलियार ब्रदर्स से कहा कि वे व्यक्तिगत रूप से यह सुनिश्चित करें कि लक्षद्वीप को विकास के लिए हर जरूरी मदद मिले। आज लक्षद्वीप भारत की प्रगति में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। यह एक आकर्षक टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है। मुझे उम्मीद है कि आप सब भी इसके खूबसूरत द्वीपों और समुद्र तटों की यात्रा करेंगे।
मेरे प्यारे देशवासियो, 31 अक्टूबर 2018 का दिन, जिस दिन सरदार साहब की याद में बना स्टेच्यू ओएफ यूनिटी देश और दुनिया को समर्पित किया गया था, यह दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है। अमेरिका में स्थित स्टेच्यू ओएफ लिबर्टी से भी ऊंचाई में डबल है। दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा हर हिंदुस्तानी को गर्व से भर देती है। हर हिंदुस्तानी का सिर शान से ऊंचा उठ जाता है। आपको खुशी होगी, एक वर्ष में 26 लाख से अधिक पर्यटक स्टेच्यू ओएफ यूनिटी को देखने के लिए पहुंचे। इसका मतलब हुआ कि प्रतिदिन औसतन साढ़े आठ हजार लोगों ने स्टेच्यू ओएफ यूनिटी की भव्यता का दर्शन किया। सरदार वल्लभभाई पटेल के प्रति उनके हृदय में जो आस्था है, श्रद्धा है, उसको प्रकट किया। और अब तो वहां कैक्टस गार्डन, बटरफ्लाई गार्डन, जंगल सफारी, चिल्ड्रन न्यूट्रिशन पार्क, एकता नर्सरी, ऐसे अनेक आकर्षण के केंद्र लगातार विकसित होते चले जा रहे हैं और इससे स्थानीय अर्थव्यवस्था को भी बढ़ावा मिल रहा है और लोगों को रोजगार के नएनए अवसर भी मिल रहे हैं। और आने वाले पर्यटकों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए कई गांव वाले अपनेअपने घरों में होम स्टे की सुविधा उपलब्ध करा रहे हैं। होम स्टे फैसिलिटीज उपलब्ध कराने वाले लोगों को प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी दी जा रही है। वहां के लोगों ने अब ड्रैगन फ्रूट की खेती भी शुरू कर दी है और मुझे यकीन है कि जल्द ही यह वहां के लोगों की आजीविका का एक प्रमुख स्रोत भी बन जाएगा। साथियो, देश के लिए, सभी राज्यों के लिए, टूरिज्म इंडस्ट्री के लिए ये स्टेच्यू ओएफ यूनिटी एक अध्ययन का विषय हो सकता है। हम सब इसके साक्षी हैं कि कैसे एक साल के भीतरभीतर एक स्थान विश्व प्रसिद्ध टूरिज्म डेस्टिनेशन के तौर पर विकसित होता है। वहां देशविदेश से लोग आते हैं। ट्रांसपोर्ट की, ठहरने की, गाइड्स की, इकोफ्रेंडली व्यवस्थाएं, एक के बाद एक अपने आप बहुत सारी व्यवस्थाएं विकसित होती चली जा रही हैं। बहुत बड़ी इकोनॉमी डेवलप हो रही है और यात्रियों की आवश्यकता के अनुसार लोग वहां सुविधाएं पैदा कर रहे हैं। सरकार भी अपनी भूमिका निभा रही है। साथियो, कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको इस बात का गर्व नहीं होगा कि पिछले दिनों टाइम मैगज़ीन ने दुनिया के 100 महत्वपूर्ण टूरिस्ट डेस्टिनेशन में स्टेच्यू ओएफ यूनिटी को भी अहम स्थान दिया है। मुझे आशा है कि आप सभी लोग अपने कीमती समय से कुछ वक्त निकालकर स्टेच्यू ओएफ यूनिटी देखने तो जाएंगे ही, लेकिन मेरा आग्रह जो है कि हर हिंदुस्तानी जो यात्रा करने के लिए समय निकालता है, वे भारत के कम से कम 15 टूरिस्ट डेस्टिनेशन परिवार के साथ करें, जहाँ जाए वहाँ रात को रुके। ये मेरा आग्रह तो बरकरार है ही है। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, 2014 से हर साल 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। ये दिन हमें अपने देश की एकता, अखंडता और सुरक्षा की हर कीमत पर रक्षा करने का संदेश देता है। 31 अक्टूबर को हर बार की तरह रन फॉर यूनिटी का आयोजन भी किया जा रहा है। इसमें समाज के हर वर्ग के, हर तबके के लोग शामिल होंगे। रन फॉर यूनिटी इस बात का प्रतीक है, यह देश एक है, एक दिशा में चल रहा है और एक लक्ष्य को प्राप्त करना चाहता है। एक लक्ष्य, एक भारत, श्रेष्ठ भारत। पिछले पांच साल देखा गया है कि न सिर्फ दिल्ली लेकिन हिंदुस्तान के सैकड़ों शहरों में, केंद्र शासित प्रदेशों में, राजधानियों में, जिला केंद्रों में, छोटेछोटे टियर 2, टियर 3 सिटी में भी बहुत बड़ी मात्रा में पुरुष हो, महिला हो, शहर के लोग हो, गांव के लोग हो, बालक हो, नौजवान हो, वृद्ध लोग हो, दिव्यांगजन हो, सब लोग बहुत बड़ी मात्रा में शामिल हो रहे हैं। वैसे भी आजकल देखें तो लोगों में मैराथन को लेकर के एक शौक और जुनून देखने को मिल रहा है। रन फॉर यूनिटी भी तो एक ऐसा ही अनोखा प्रयोजन है। दौड़ना मन, मस्तिष्क और शरीर सबके लिए फायदेमंद है। यहाँ तो दौड़ना भी है, फिट india के भाव को चरितार्थ भी करते हैं, साथसाथ एक भारत श्रेष्ठ भारत ये पर्पस से भी हम जुड़ जाते हैं। और इसलिए सिर्फ शरीर नहीं, मन और संस्कार भारत की एकता के लिए, भारत को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाने के लिए। और इसलिए आप जिस भी शहर में रहते हो, वहां अपने आसपास रन फॉर यूनिटी के बारे में पता कर सकते हैं। इसके लिए एक पोर्टल लॉन्च किया गया है, runforunitygovin. इस पोर्टल में देश भर की उन जगहों की जानकारी दी गई है जहां पर रन फॉर यूनिटी का आयोजन होना है। मुझे उम्मीद है कि आप सब 31 अक्टूबर को जरूर दौड़ेंगे, भारत की एकता के लिए, खुद की फिटनेस के लिए भी। मेरे प्यारे देशवासियो, सरदार पटेल ने देश को एकता के सूत्र में बांधा। एकता का ये मंत्र हमारे जीवन में संस्कार की तरह है और भारत जैसे विविधताओं से भरे देश में हमें हर स्तर पर, हर डगर पर, हर मोड़ पर, हर पड़ाव पर एकता के इस मंत्र को मजबूती देते रहना चाहिए।
मेरे प्यारे देशवासियो, देश की एकता और आपसी सद्भावना को सशक्त करने के लिए हमारा समाज हमेशा से बहुत सक्रिय और सतर्क रहा है। हम अपने आसपास ही देखें तो ऐसे कई उदाहरण मिलेंगे जो आपसी सद्भाव को बढ़ाने के लिए निरंतर काम करते रहे हैं। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि समाज के प्रयास, उसका योगदान स्मृति पटल से बहुत जल्द ओझल हो जाता है। साथियों, मुझे याद है कि सितंबर 2010 में जब राम जन्मभूमि पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुनाया, जरा उन दिनों को याद कीजिए, कैसा माहौल था। भांतिभांति के कितने लोग मैदान में आ गए थे, कैसेकैसे इंटरेस्ट ग्रुप्स उस परिस्थितियों का अपनेअपने तरीके से फायदा उठाने के लिए खेल खेल रहे थे। माहौल में गर्माहट पैदा करने के लिए किसकिस प्रकार की भाषा बोली जाती थी। भिन्नभिन्न स्वरों में तीखापन भरने का भी प्रयास होता था। कुछ बयानबाजों ने और कुछ बड़बोलों ने सिर्फ और सिर्फ खुद को चमकाने के इरादे से न जाने क्याक्या बोल दिया था, कैसीकैसी गैर जिम्मेवार बातें की थी, हमें सब याद है। लेकिन ये सब 5 दिन, 7 दिन, 10 दिन चलता रहा। लेकिन जैसा ही फैसला आया, एक आनंददायक, आश्चर्यजनक बदलाव देश ने महसूस किया। एक तरफ दो हफ्ते तक गर्माहट के लिए सब कुछ हुआ था, लेकिन जब राम जन्मभूमि पर फैसला आया, तब सरकार ने, राजनीतिक दलों ने, सामाजिक संगठनों ने, सिविल सोसाइटी ने, सभी संप्रदायों के प्रतिनिधियों ने, साधु संतों ने बहुत ही संतुलित और संयमित बयान दिए। माहौल से तनाव कम करने का प्रयास। लेकिन आज मुझे वो दिन बराबर याद है। जब भी उस दिन को याद करता हूँ, मन को खुशी होती है। न्यायपालिका की गरिमा को बहुत ही गौरवपूर्ण रूप से सम्मान दिया और कहीं पर भी गर्माहट का, तनाव का माहौल नहीं बनने दिया। ये बातें हमेशा याद रखनी चाहिए। ये हमें बहुत ताकत देती है। वो दिन, वो पल हम सबके लिए एक कर्तव्यबोध है। एकता का स्वर देश को कितनी बड़ी ताकत देता है, उसका ये उदाहरण है। मेरे प्यारे देशवासियो, 31 अक्टूबर हमारे देश की पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा जी की हत्या भी उस दिन हुई थी। देश को एक बहुत बड़ा सदमा लगा था। मैं आज उनको भी श्रद्धांजलि देता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियो, आज घरघर की अगर कोई एक कहानी सब दूर सुनाई देती है, हर गाँव की कोई एक कहानी सुनाई देती है, उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, हिंदुस्तान के हर कोने से, एक कहानी सुनाई देती है तो वो है स्वच्छता की। हर व्यक्ति को, हर परिवार को, हर गांव को स्वच्छता के संबंध में अपने सुखद अनुभव कहने का मन करता है, क्योंकि स्वच्छता का ये प्रयास सवा सौ करोड़ हिंदुस्तानियों का प्रयास है। परिणाम के मालिक भी सवा सौ करोड़ हिंदुस्तानी ही हैं। लेकिन एक सुखद अनुभव और रोचक अनुभव भी मैंने सुना, मैं सोचता हूं मैं आपको भी सुनाऊं। आप कल्पना करिए, विश्व का सबसे ऊंचा बैटलफील्ड, जहां का तापमान शून्य से 50-60 डिग्री माइनस में चला जाता है, हवा में ऑक्सीजन भी नाम मात्र की होती है। इतनी विपरीत परिस्थितियों में, इतनी चुनौतियों के बीच रहना भी किसी पराक्रम से कम नहीं है। ऐसे विकट हालात में हमारे बहादुर जवान न सिर्फ सीना तानकर देश की सीमाओं की सुरक्षा कर रहे हैं, बल्कि वहां स्वच्छ सियाचिन अभियान भी चला रहे हैं। भारतीय सेना की इस अद्भुत प्रतिबद्धता के लिए मैं देशवासियों की ओर से उनकी सराहना करता हूं, कृतज्ञता प्रकट करता हूं। वहां इतनी ठंड है कि कुछ भी डिकम्पोज होना मुश्किल है। ऐसे में कूड़े कचरे को अलग करना और उसका प्रबंधन करना अपने आप में काफी महत्वपूर्ण काम है। ऐसे में ग्लेशियर और उनके आसपास के इलाके से 130 टन और उससे भी ज्यादा कचरा हटाना, और वो भी यहाँ के फ्रेजाइल इकोसिस्टम के बीच, कितनी बड़ी सेवा है ये। यह एक ऐसा इकोसिस्टम है जो हिम तेंदुए जैसी दुर्लभ प्रजातियों का घर है। यहाँ आइबेक्स और ब्राउन बियर्स जैसे दुर्लभ जानवर भी रहते हैं। हम सब जानते हैं कि यह सियाचिन एक ऐसा ग्लेशियर है जो नदियों और स्वच्छ पानी का स्रोत है। इसलिए यहाँ स्वच्छता अभियान चलाने का मतलब है उन लोगों के लिए स्वच्छ जल सुनिश्चित करना जो निचले इलाकों में रहते हैं। साथ ही नुब्रा और श्योक जैसी नदियों के पानी का उपयोग करते हैं। मेरे प्यारे देशवासियो, उत्सव हम सबके जीवन में एक नई चेतना को जगाने वाला पर्व होता है और diwali में तो खास तौर पर कुछ न कुछ नया खरीदना, बाजार से कुछ लाना हर परिवार में कम अधिक मात्रा में होता ही होता है। मैंने एक बार कहा था कि हम कोशिश करें लोकल चीजों को खरीदें। हमारी जरूरत की चीज हमारे गांव से मिलती है तो तहसील में जाने की जरूरत नहीं, तहसील में मिलती है तो जिले तक जाने की जरूरत नहीं। जितना ज्यादा हम अपने लोकल चीजें खरीदने का प्रयास करेंगे। गांधी 150 अपने आप में एक महान अवसर बन जाएगा। और मेरा तो आग्रह रहता ही है कि हमारे बुनकरों के हाथ से बना हुआ, हमारे खादी वालों के हाथ से बना हुआ कुछ न कुछ तो हमें खरीदना ही चाहिए। इस diwali में भी, diwali के पहले तो आपने बहुत कुछ खरीद कर लिया होगा, लेकिन बहुत लोग ऐसे भी होते हैं वो सोचते हैं कि diwali के बाद जाएंगे तो शायद थोड़ा सस्ता भी मिल जाएगा। तो बहुत लोग होंगे जिनकी अभी खरीदी बाकी भी होगी। तो दीपावली की शुभकामनाओं के साथसाथ मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आओ हम लोकल खरीदने के आग्रही बनें, स्थानीय चीजें खरीदें। देखिए महात्मा गांधी के सपने को सिद्ध करने में हम भी कितनी अहम भूमिका निभा सकते हैं। मैं फिर एक बार इस दीपावली के पावन पर्व पर आपको बहुतबहुत शुभकामनाएं देता हूँ। diwali में हम भांतिभांति के पटाखे उसका उपयोग करते हैं, लेकिन कभीकभी असावधानी में आग लग जाती है, कहीं इंजरी हो जाती है। मेरा आप सबसे आग्रह है कि खुद को भी संभालिए और उत्सव को बड़े।